Hello good afternoon friends, जी हाँ नमस्कार, cricket LAUNDARY में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों बात करते हैं कल के मुकाबले की, गुजरात वर्सेस पंजाब। तो पंजाब ने मुकाबला तीन विकेटों से जीत लिया है। मैन ऑफ द मैच रहे शशांक सिंह। जी हाँ, उनतीस गेंदों पर इकसठ रन की ताबड़तोड़ पारी खेली, तीन चौके चार छक्के जड़ दिए इन्होंने और पंजाब ये मुकाबला तीन विकेटों से जीत गया है। पहले बल्लेबाजी करते हुए गुजरात ने एक सौ निन्यानवे रन बनाए, जिसमें शुभमन गिल मैंने प्रेडिक्ट किया था कुछ करने वाले हैं, नवासी रन की पारी खेली, चार छक्के जड़ दिए इन्होंने। इसके अलावा राहुल तेवटिया तेईस रन बनाए, तीन छक्के लगाए। साई सुदर्शन अच्छी बल्लेबाजी की, तैंतीस रन बनाए, चार चौके दो छक्के लगाए इन्होंने। एक सौ निन्यानवे रन बना दिए गुजरात ने और लग रहा था कि गुजरात मुकाबला जीत लेगा, लेकिन पंजाब की टीम जो प्रभ सिमरन सिंह, इन्होंने पैंतीस रन की पारी खेली, तेईस पारी। आशुतोष शर्मा, जी हाँ, इन्होंने इकतीस रन सत्रह गेंदों पे बनाए, तीन चौके एक छक्का लगा दिया। जो मैच के जो हीरो रहे वो थे शशांक सिंह। जी हाँ, शशांक ने ज़बरदस्त बल्लेबाजी करते हुए इकसठ रन की पारी खेली, not out, चार छक्के तीन चौके लगाए इन्होंने और पंजाब को ये मुकाबला तीन विकेटों से जिता दिया। तो ज़बरदस्त मुकाबला रहा। मेरी प्रेडिक्शन एक बार फिर से सही साबित हुई, मैंने बोला था कि पंजाब जीतने वाला है। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, जो ये मेरी कमेंट्री या मेरा वीडियो सुन रहे हैं, मेरे वीडियोस को शेयर कर लीजिए। एंड दर्शकों आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो जो मुझे देख रहे हैं और मुझे सुन रहे हैं। तो दोस्तों आज क्या है, आज आईपीएल में होने वाला है सीएसके और हैदराबाद के बीच में मुकाबला। तो चेन्नई की टीम आप जानते हैं कितनी मजबूत है, कितनी ख़तरनाक टीम है। धोनी से लेके जडेजा से लेके ऋतुराज गायकवाड़ होंगे, रचिन रविंद्र होंगे, इसमें ज़बरदस्त बल्लेबाजी करते हैं, शुरुआत करते हैं। शुभम दुबे होंगे, छक्के मारने में स्पेशलिस्ट हैं। एंड अजिंक्य रहाणे होंगे इसमें जो मध्यक्रम संभालेंगे। समीर रिजवी होंगे, यूपी का छोरा, छक्के स्पेशलिस्ट, ये भी सिक्स बहुत मारते हैं। इधर हैदराबाद की टीम थोड़ी सी कमज़ोर दिख रही है, लेकिन बैलेंस है। जी हाँ, हेनरी क्लासेन आप जान रहे ज़बरदस्त फॉर्म में, एडन मार्कराम होंगे इसमें, वर्ल्ड कप फाइनल के हीरो, जी हाँ ट्रेविस हेड इसमें होंगे, ज़बरदस्त बल्लेबाजी करेंगे। आशुतोष शर्मा, अभिषेक शर्मा इसमें शुरुआत करने वाले हैं पारी की, मयंक अग्रवाल भी होंगे इसमें। तो मज़ा आएगा इस मुकाबले में, क्योंकि हैदराबाद की टीम भी काफ़ी मजबूत है। टी नटराजन, भुवनेश्वर कुमार बॉलिंग संभालेंगे इसमें। अब्दुल समद जो ऑलराउंडर है, ये भी ज़बरदस्त बल्लेबाजी और गेंदबाजी करते हैं। तो मुकाबला ज़बरदस्त होने वाला है। तो प्रेडिक्शन मेरी कह रही है कि चेन्नई मुकाबले में भारी लग रहा है, लेकिन हैदराबाद जीत सकता है मुकाबला। तो प्रेडिक्शन मेरी जा रही है, मेरा सपोर्ट हैदराबाद को है कि हैदराबाद ये मैच जीतने वाला है। तो फ्रेंड्स जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले, कमेंट कर ले, शेयर कर लें। तो दोस्तों आपने देखा कल के मुकाबले में कैसे पंजाब को जीत मिली तीन विकेटों से, शशांक सिंह हीरो रहे। और आज होने वाला है क्या, क्या रचिन रविंद्र करने वाले हैं कोई धमाका, या हैदराबाद की तरफ से मार्कराम और मयंक अग्रवाल करने वाले हैं कुछ विस्फोटक बल्लेबाजी।
तो इस मैच का मज़ा उठाने के लिए साढ़े सात बजे रात के लिए तैयार रहिएगा। मैं अपनी प्रेडिक्शन आपको दे चुका हूँ, आप भी अपनी टीम बना लें, जिनको ड्रीम इलेवन पर टीम बनानी होती है वो बना लें। बल्लेबाजी के लिए चुन लें मयंक अग्रवाल को, रचिन रविंद्र को, ऋतुराज गायकवाड़ ले सकते हैं आज, शुभम दुबे को ले सकते हैं। तो दोस्तों अपनी नज़र बनाइए इस मुकाबले पे, मैं भी अपनी नज़र बनाए रखूँगा। अपने अगले वीडियो में मैं कुछ और प्रेडिक्ट करने वाला हूँ, कुछ खास बताऊँगा आपको। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, नमस्कार।